नमस्कार दोस्तों, Dip Electronics LAB में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हमारे पास एक pixel light controller repair होने के लिए आया हुआ है और इस टाइप का controller repairing करने के लिए आपको बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के साथ साथ आपको पावर इलेक्ट्रॉनिक्स का भी जानना बहुत ही जरूरी है। इसलिए आज के इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखते रहिए। आपको थोड़ा सा बेसिक के साथ साथ एडवांस इलेक्ट्रॉनिक्स के बारे में भी आपको पता चलेगा। लेकिन उससे पहले मैं आपको बता देता हूँ, जिन्होंने मेरे पास ये Repairing करने के लिए आया हुआ है उन्होंने बताया कि मेरे से पहले भी किसी के पास इसको, इसको लेकर गया था रिपेयर करने के लिए, तो उसके पास रिपेयर नहीं हो पाया है और उसके बाद हमारे पास आया है। तो इसको खोल के देखता हूँ कि अभी इसका कंडीशन क्या है और क्या ये रिपेयर हो पाएगा कि नहीं, ये भी हमें पता चल जाएगा। और एक चीज़ जो कस्टमर ने बताया है कि ये चीज़ खराब हुआ है, जब यहाँ से जो सप्लाई है ना, ये सप्लाई उल्टा पुल्टा कर दिया था। जहाँ पे हमें पॉजिटिव देना था वहाँ पे नेगेटिव दे दिया था, जहाँ पे नेगेटिव देना था वहाँ पे पॉजिटिव दिया था, जिसके बाद इसके अंदर से बहुत ही धुआं निकलने जैसा कुछ देखने को मिला था और उसके बाद से ये चालू नहीं हो रहा है। तो मेरे ख्याल से इसका जो पावर सेक्शन होगा ना, उसी के अंदर ही कुछ गड़बड़ी होंगे। तो इसको खोलने के बाद ही हमें पता चलेगा। तो इसको खोलने के लिए मैं चारों साइड का स्क्रू को सबसे पहले खोल लेता हूँ, उसके बाद ही हमें इसके अंदर का जो पीसीबी है वो देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे चारों साइड का स्क्रू को मैंने खोल लिया और खोलने के बाद पीसीबी हमें कुछ इस प्रकार से देखने को मिल रहा है। और मुझे इस पीसीबी के अंदर से कुछ components मिसिंग देखने को मिल रहा है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हो, थोड़ा सा components यहाँ पे मिसिंग है, एक यहाँ पे एक मिसिंग है। और यहाँ पे जो कंपोनेंट आप देख रहे हो ना, इसको निकाल के फिर से लगाया है और इसको भी फिर से खोल के इसको लगाया है। तो इसको सारे चेक करने के लिए हमें एक मल्टीमीटर की जरूरत पड़ेंगे। तो मैं इसको कैसे एक एक करके सारे बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स के जो components होते हैं उसको चेक करता हूं, तो चलिए देख लेते हैं। तो मैं अपने मल्टीमीटर को कंटिन्यूटी रेंज पर सेट करूंगा। कंटिन्यूटी का मतलब ये होता है कि अगर हम दोनों प्रोब को एक साथ टच करेंगे तो ये बीप साउंड हमें सुनाई देगा। तो यहाँ पे देखिए कंटिन्यूटी रेंज में मैंने सेट कर दिया और उसके बाद देखिए बीप साउंड सुनने को मिल रहा है। अब हमें क्या करना है कि ये जो दोनों चीजें ना, मैं इसको टच करता हूँ, यहाँ पे देखिए आउटपुट में हमें कोई भी शॉर्टिंग जैसा कुछ नहीं देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पे एक शॉर्ट की बैरियर रेक्टिफायर लगा हुआ है। एक्चुअल में ये जो हाई फ्रीक्वेंसी पर काम करता है ना, उन सारे डिवाइस के अंदर ये लगा हुआ रहता है। अगर इस डायोड की अगर बात करें तो एस एस वन फोर नंबर का ये डायोड लगा हुआ है, जो कि शॉर्ट की रेक्टिफायर डायोड होता है। तो इस डायोड को आपको चेक करके दिखा देता हूँ। जैसे कि आप पहले तो मैं एक साइड से प्रोब को टच करता हूँ तो देखिए यहाँ पे बीप साउंड सुनाई दे रहा है। अब मैं पोलारिटी चेंज करता हूँ, इधर से भी हमें बीप साउंड सुनाई दे रहा है, मतलब ये वाला डायोड इंटरनली शॉर्ट हो गया है। अब यहाँ पे देखिए छोटा सा और एक कंपोनेंट लगा हुआ है, इस कंपोनेंट को भी मैं चेक कर लेता हूँ। तीनों जो प्रोब है मैं एक एक करके टच करता हूँ, बीच वाले के साथ कोई भी बाकी दूसरे के साथ कनेक्टेड नहीं है। अभी बाकी जो एक नंबर और तीन नंबर पिन है उसके साथ टच करते हैं। ये देखिए, जैसे एक नंबर और तीन नंबर पे टच करता हूँ तो ये खराब है। और उसके बाद ये वाला को चेक कर लेता हूँ, ये बिल्कुल सही है। जहाँ जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे जैसे टच कर रहा हूँ ना, ये वाला एलईडी ग्लो कर रहा है। यहाँ पे देखिए, मेरे ख्याल से ये वाला भी खराब हो गया था, जिसके कारण उन्होंने निकाल लिया है। और अभी मेरे को ये वाला और ये वाला खराब देखने को मिल रहा है। तो ये इसके अगर नंबर की बात करें तो इसके ऊपर लिखा हुआ है सेवन फाइव फाइव जीरो, जो कि इस पीसीबी के ऊपर भी यहाँ पे लिखा हुआ है सेवन फाइव फाइव जीरो। और अगर हम बात करें यहाँ पे कितने नंबर का लगा हुआ था तो ऊपर लिखा हुआ है देखिए सेवन फाइव थ्री थ्री। मेरे ख्याल से ये वाला और ये वाला है ना एक वोल्टेज रेगुलेटर है, जो कि स्टेप डाउन करके ये फाइव वोल्ट आउटपुट करेगा और ये वाला थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट आउटपुट करेगा। तो मेरे ख्याल से यहाँ पे अगर हम फाइव वोल्ट देंगे और यहाँ पे थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट देंगे तो ये वाला हमारा जो controller है pixel controller, ये ठीक हो जाएंगे। लेकिन बात यहाँ पे ये आ जाती है कि इस टाइप का रेगुलेटर हमें मार्केट से इजीली नहीं मिलता है। मेरे पास से वो भी फाइव वोल्ट का है, लेकिन थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट का नहीं है। लेकिन फाइव वोल्ट का जो हमारे पास है ना, उसका पैकेज थोड़ा सा अलग है। अगर हम इसके डेटा सेट निकाल के देखेंगे कि इसका इनपुट सेक्शन कौन सा है, आउटपुट सेक्शन कौन सा है, तो यहीं से मैं आपको पता करना है। तो मैं सबसे पहले इन दोनों चीज को मैं खोल लेता हूँ पहले। तो यहाँ से components निकाल के मैंने इस जगह को अच्छे से क्लीन कर लिया हूँ। अब आपको देखने को मिलेगा कि मैंने इस, इस मैंने यहाँ से जो कंपोनेंट लगा, मैंने यहाँ से जो दो कंपोनेंट मैंने निकाला हूँ, ये एक वाला रेगुलेटर और ये एक वाला डायोड, तो दोनों को मैं रखता हूँ साइड में। और आपको एक बात बताना चाहूंगा कि यहाँ पे और एक कंपोनेंट लगा हुआ था, जो कि आप देख सकते हो ब्लास्ट होने के कारण इस जगह पर भी ये उसका जो काली है ना आ गया है। तो यहाँ पे हमें एक डायोड लगाना पड़ेगा, एक रेजिस्टेंस लगाना पड़ेगा और दो हमें एक फाइव वोल्ट के लिए रेगुलेटर और ये दूसरा थ्री पॉइंट थ्री वोल्ट के लिए रेगुलेटर। तो यहाँ पे हम कैसे करेंगे, क्योंकि हमारे पास सेम टू सेम कोई भी components नहीं है, ना ये वाला है, ना ये वाला है, ना ये वाला है, ना ये वाला है। तो इस चीज को हम कैसे पता करेंगे कि यहाँ पे जो रेगुलेटर हम लगाएंगे, रेगुलेटर का इनपुट आउटपुट कौन कौन सा पिन है, कौन सा इसका ग्राउंड पिन है। तो इसको मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। इसके लिए मल्टीमीटर मैंने अपने कॉन्टिन्यूटी रेंज पर रखा हूँ। तो यहाँ पे देखिए माइनस और प्लस यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर नहीं लिखा हुआ है तो इस कैपेसिटर के बैक साइड में जाके आप चेकआउट कर सकते हो। लेकिन जिन्होंने ये वाला रिपेयर करने के लिए सोचा था ना, उन्होंने इसके ऊपर लिख के रखा है। उसके साथ ही साथ यहाँ पे पॉजिटिव और यहाँ पे पॉजिटिव लिखा हुआ है। तो मैं एक प्रॉब को यहाँ पे टच करता हूँ और यहाँ पे टच करता हूँ, देखिए यहाँ पे पॉजिटिव वाला है मतलब यहाँ से पॉजिटिव सप्लाई इनपुट होके यहाँ पे आएंगे और उसके बाद डायोड के माध्यम से यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस के माध्यम से, यानी कि यहाँ पे आर वन लिखा हुआ है देखिए, इसलिए हमें पता चल गया है कि यहाँ पे एक हाई वाट का रेजिस्टेंस लगा हुआ था, तो वो रेजिस्टेंस के माध्यम से वोल्टेज यहाँ पे आएंगे। यहाँ पे आने के बाद कहाँ पे जा रहा है चलिए चेक कर लेते हैं। यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे आ रही है देखिए, ये जो रेगुलेटर था ना, रेगुलेटर का जो बेस था, ये बेस हमारा इनपुट हो गया, पता चल गया इनपुट हो गया, मतलब एक नंबर पिन हमें मिल गया है, यानी कि बीच वाला जो दो नंबर पिन था इस वाले रेगुलेटर का, तो वो हो गया हमारा इनपुट के लिए। तो यहाँ पे हमें इनपुट करना है। अगर हम इसका ग्राउंड पिन अगर ढूंढेंगे तो आउटपुट पिन हमें अपने आप ही मिल जाएगा। एक पिन हमें मिल गया यहाँ पे इनपुट वाला। अब ग्राउंड पिन ढूंढ लेते हैं, तो यहाँ पे देखिए ये वाला जो पिन है ना, ये ग्राउंड के लिए यहाँ पे टच करता हूँ और उसके बाद देखिए यहाँ पे टच करता ही ये बीप साउंड दे रहा है, मतलब हमारा ये वाला एक नंबर पिन हो गया ग्राउंड, दो नंबर पिन हमारा इनपुट हो गया और तीन नंबर पिन हमारा आउटपुट हो गया था। आउटपुट के साथ कुछ भी चीज नहीं है, देखिए बिल्कुल ओके है। और ठीक इसी प्रकार से ये वाला जो रेगुलेटर है ना, इसका भी होना चाहिए, पैकेज दोनों का सेम टू सेम ही है, लेकिन वोल्टेज में डिफरेंस है। तो फिर भी मैं एक बार चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारा इनपुट हो रहा था फाइव वोल्ट, ये इसके साथ इसका इसका भी सेम दोनों होना चाहिए। तो यहाँ पे देखिए यहाँ से भी इनपुट हो रहा है, मतलब दोनों यहाँ पे फाइव वोल्ट आएंगे और ये दोनों ग्राउंड होना चाहिए, बिल्कुल है, दोनों के दोनों ग्राउंड है। और ये वाला आउटपुट देखिए, ये वाला आउटपुट 3.3 वोल्ट के लिए है और ये वाला 5 वोल्ट के लिए है। तो इस चीज को हम कैसे मॉडिफाई करके ठीक करेंगे ना, तो इसके लिए हमें चाहिए एक शॉर्ट की डायोड, दूसरा चाहिए एक रेजिस्टेंस जो कि मैं कम से कम वैल्यू का लगाएंगे। एज ए फ्यूज टाइप का यहाँ पे लगा हुआ था, मैंने वन वाट लगभग जीरो पॉइंट मतलब वन ओम से नीचे का वैल्यू का रेजिस्टेंस यहाँ पे लगाएंगे। और यहाँ पे इसके जुगाड़ में क्या करता हूँ बाद में बताता हूँ, पहले मैं इन दोनों चीज को लगा लेता हूँ, उसके बाद जो करना है मैं आपको step by step बताता हूँ। तो आप लोगों को पता होगा कि हमारे वेबसाइट पर या जब LCD LED TV repairing का काम करता हूँ, ये वाला डायोड मैं बहुत ही ज़्यादा इस्तेमाल में लेता हूँ। इस डायोड का नंबर है S R five two double zero है, जो कि पाँच एम्पियर तक काम करने का ये लायक है और 200 वोल्ट तक काम करने का लायक है। हालांकि हमारे पास इससे कम वैल्यू का कोई डायोड नहीं है, लेकिन इस चीज़ को रिपेयर करने के लिए ये वाला आराम से काम चल जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ कि इस डायोड को मैं यहाँ पे लगा लेता हूँ और ये देखिए 0.22 ओम का ये रेजिस्टेंस हाफ वाट में ये वाला मैं यहाँ पे लगा दूंगा, तो दोनों का काम कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद अगला प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। पहले मैं इन दोनों चीज़ को यहाँ पे लगा लेता हूँ। और इसका ये जो हिस्सा है ना, ये इधर होना चाहिए और इधर हिस्सा इधर होना चाहिए, एनोड इधर कैथोड, एनोड इधर कैथोड। तो इसको मैं लगा लेता हूँ पहले।
यहाँ पे हमने बहुत ही सक्सेसफुली डायोड को लगा दिया हूँ, आप देख सकते हो इधर एनोड इधर कैथोड, उसको लगा देखते हुए हमने यहाँ पे लगा दिया हूँ। और आपको ये भी ध्यान में रखना पड़ेगा कि दूसरे किसी चीज के साथ ये अटैचमेंट ना हो जाए। अब यहाँ पे जो रेजिस्टेंस है, इस रेजिस्टेंस को मैं यहाँ पे लगाने वाला हूँ। तो इसके लिए मैं कैसे उसी सेम प्रोसेस को फॉलो करूंगा। यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस लगाना भी कंप्लीट हो गया है। यहाँ पे आपको एक चीज बताना चाहूंगा कि यहाँ पे इस रेजिस्टेंस का ये वाला पिन और इस डायोड का एक कैथोड वाला पिन अगर आपस में टकरा भी जाए ना, आपस में शॉर्ट भी हो जाए, कोई दिक्कत की बात नहीं है, क्योंकि दोनों ट्रैक एक साथ जुड़ा हुआ है। मतलब यहाँ का आउटपुट यहाँ पे इनपुट होगा और यहाँ पे आउटपुट होके हमारे इस रेगुलेटर पे आएंगे। तो चलिए अब मैं जो काम करूंगा, हमारे पास 5 वोल्ट के लिए ये देखिए अठहत्तर L zero five S M D package में वोल्टेज रेगुलेटर है, जिसका एक नंबर पिन वी आउट, दो नंबर पिन ग्राउंड, तीन नंबर पिन वी इन। लेकिन अगर हम बात करें कि यहाँ पे जो रेगुलेटर लगा हुआ था उसका एक नंबर पिन ग्राउंड, दो नंबर पिन इनपुट और तीन नंबर पिन आउटपुट, अगर इसको हम सेम टू सेम यहाँ पे लगा देंगे ये काम नहीं करेगा, चलेगा नहीं और ऊपर से खराब हो जाएगा। तो इसको हम कैसे करेंगे, इसका मॉडिफिकेशन ये भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो एक चीज एक पीस में बाहर निकाल लेता हूँ और एक पीस बाहर निकालने के बाद जो आपको करना है ना वो आप देखते रहिए कि कैसे मैं इसको मॉडिफाई करके लगाता हूँ। लेकिन 3.3 वोल्ट के लिए मैं दूसरा चीज लगाने वाला हूँ। तो फिलहाल के लिए इसका एक बार पिन डायग्राम देख लीजिए फिर से। यहाँ पे इसका पिन डायग्राम एक नंबर वी आउट, दो नंबर ग्राउंड और तीन नंबर वी इन। इसका मतलब हमारा इसका दो नंबर पिन इसका एक नंबर पिन के साथ कनेक्ट होगा, इसका तीन नंबर पिन इस बोर्ड के अंदर कि दो नंबर पिन के साथ कनेक्ट होगा। तो मैं क्या करता हूँ कि इसको थोड़ा सा टिल्ट करके यहाँ पे इसका तीन नंबर पिन के साथ इसका दो नंबर पिन का कनेक्शन कर देता हूँ और जो बीच वाला इसका ग्राउंड पिन था यानी कि इस वाले को इसके साथ मैं कनेक्शन कर देता हूँ। होता है कि नहीं पे देखता हूँ और उसके बाद अगर हो जाएंगे तो बहुत ही बढ़िया बात है, अगर नहीं होंगे तो मैं अगला कोई को, कोशिश करके देखता हूँ। यहाँ पे बहुत ही छोटा सा करके आपको चीज़ देखना पड़ेगा। मैं माइक्रोस्कोप के माध्यम से भी आपको दिखाऊंगा, लेकिन पहले मैं थोड़ा सा सोल्डरिंग का काम कर लेता हूँ, उसके बाद इसको टेस्टिंग करने से पहले एक बार चेक भी करना पड़ेगा। यहाँ पे जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हो कि जो हमने रेगुलेटर लगाया हूँ इसका तीन नंबर पिन पीसीबी के दो नंबर पिन के साथ जुड़ गया है और दो नंबर पिन इसके एक नंबर पिन के साथ जुड़ गया है, यानी कि ग्राउंड का कनेक्शन और वी इन का कनेक्शन कंप्लीट हो गया है। अब हमें आउटपुट के साथ जोड़ना है, तो मैं क्या करूंगा कि छोटा सा जंपर लेके एक नंबर पिन के साथ और तीन नंबर पिन के साथ हम जोड़ देंगे। ये भी काम मैं कर लेता हूँ। उसके बाद मल्टीमीटर से चेक करके देखेंगे कि यहाँ पे कोई आपस में इंटरनली शॉर्ट ना ही हो गया कि नहीं, ये भी हमें पता कर लेना होगा। तो इसके लिए मैं जल्दी से कनेक्शन कर लेता हूँ।
तो यहाँ पे देख सकते हो फाइनली तीनों के तीन कनेक्शन हो गया है। जो हमने नया वाला अठहत्तर एल जीरो फाइव लगाया हो ना, इसका एक नंबर पिन हमने जो पहले से लगा हुआ था उसके तीन नंबर पिन के साथ जोड़ दिया हूँ, और इसका दो नंबर पिन इसके एक नंबर पिन के साथ जोड़ दिया हूँ, इसका तीन नंबर पिन पीसीबी के दो नंबर पिन के साथ जोड़ दिया हूँ। एक बार मैं आपस में टच करके देख लेता हूँ, शॉर्टिंग चेक कर लेता हूँ। शॉर्टिंग चेक करने का प्रोसेस वही है, बिल्कुल सेम टू सेम। मैं कंटिन्यूटी रेंज पर रखा हूँ, एक एक करके तीनों यहाँ पे टच कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए वैल्यू शो कर रहा है, मतलब ओके है। अब इसका दो और तीन नंबर पिन के साथ टच कर लेता हूँ, एकदम ओके है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। अब मैं इस अठहत्तर एल जीरो फाइव का एक नंबर और तीन नंबर पिन के साथ कनेक्ट एक बार कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए ओके है, क्योंकि इसका एक नंबर पिन हमने यहाँ पे जुड़ के रखा हूँ, तो यहाँ पे देखिए बीप साउंड सुनाई दे रहा है, ओके है। बाकी यहाँ पे कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, बिल्कुल हो गया है। तो हमारे यहाँ पे फाइव वोल्ट का जुगाड़ हो गया है, फाइव वोल्ट में हमें कोई भी कॉम्प्रोमाइज नहीं करना पड़ेगा। अब आप कहोगे कि यहाँ पे क्यों आपने अठहत्तर जीरो पाँच जो मार्केट से मिलते हैं वो क्यों नहीं लगाया। देखिए दोस्तों अठहत्तर जीरो पाँच का जो प्राइस है ना, जो कीमत है, इससे कहीं गुना ज़्यादा कीमत है। और यहाँ पे हमें इस फाइव वोल्ट के लिए कोई भी ज़्यादा एम्पियर का लोड नहीं चलाना है, थोड़ा सा मतलब टेन मिली एम्पियर से भी कम हमें यहाँ पे करंट देना है। इसलिए इस छोटा सा बिना कोई हीट सिंक के लगाएंगे तो भी हमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगे। अब बारी आती है कि हमें यहाँ पे 3.3 वोल्ट कैसे देंगे। अब यहाँ पे सबसे ज़्यादा दिक्कत की बात आ गई है। तो यहाँ पे 3.3 वोल्ट देने के लिए हमारे पास जो रेगुलेटर मार्केट से मिलती है वो हमें हमारे पास नहीं है। तो हम क्या करेंगे कि मार्केट से ये वाली मॉड्यूल मिलती है, यहाँ पे देखिए आप इसके मदद से 5 volt, 3 volt, 3.3 volt, 2.5 volt, 1.8 volt, 1.5 volt, 1.15 volt, 1 volt और 0.8 वोल्ट आप इसके मदद से आउटपुट में ले सकते हो। अब मैं इस वाली मॉड्यूल को इसके अंदर इंस्टॉल करने वाला हूँ, वो भी 3.3 वोल्ट के साथ। तो ये हम कैसे करेंगे, जैसे कि आपको पहले से बता दिया हूँ चेकिंग करके कि यहाँ पे जो रेगुलेटर पहले से लगा हुआ था इसका बीच वाला पिन हमारे इनपुट था, तो यहाँ पे इनपुट करने के लिए 5 वोल्ट इनपुट करने के लिए ये वाला पिन हम यहाँ पे जोड़ देंगे। उसके बाद इसका एक नंबर था ग्राउंड, तो ये वाला ग्राउंड हमने यहाँ पे जोड़ देंगे और आउटपुट में ये वाला पिन हम यहाँ पे जोड़ देंगे, जो कि यहाँ से 3.3 वोल्ट आउटपुट होके यहाँ पे चला जाएगा। और यहाँ पे जो जो चीज लिखा हुआ है ना, आपको जो वोल्टेज चाहिए आपको सिंपली उसको जोड़ देना है या आपको शॉर्ट कर देना है, वही आपको आउटपुट में देखने को मिल जाएगा। अभी फिलहाल के लिए मैं इसको लगा देखता हूँ, उसके बाद मैं इस, इस जगह पर इसको फिक्स कर दूंगा डबल साइडेड टेप की मदद से। अभी फिलहाल के लिए जो काम करना है इसका कनेक्शन, मैं कनेक्शन को जल्दी कर देता हूँ, उसके बाद इसको चालू करके आपको दिखाता हूँ।
तो एक बार आप अच्छे से नज़दीक से भी देख लीजिए कि हमने इसका कनेक्शन कैसे करा हूँ। यहाँ पे ग्राउंड था तो इसका ग्राउंड के साथ जोड़ दिया हूँ, बीच में इनपुट था तो इसके पॉजिटिव के साथ जोड़ दिया हूँ, और आउटपुट से जो हमें मिलेगा वो हमने यहाँ इसके तीन नंबर पिन के साथ जोड़ दिया हूँ। अब इसको क्रॉस चेक कर लेता हूँ कि अगर इंटरनली कोई शॉर्ट सर्किट हो जाए तो हमें पता चल जाए। तो पहले तो एक नंबर दो पिन दो नंबर पिन के साथ टच करूंगा, कोई भी बीप साउंड नहीं है, बिल्कुल ओके है। अब दो नंबर और तीन नंबर के साथ टच करूंगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ओके है। अब एक नंबर और तीन नंबर के साथ कनेक्ट करेंगे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, ओके। मतलब मेरे ख्याल से अभी ये ठीक हो जाना चाहिए। तो इसको परमानेंट फिक्स करने से पहले इसके अंदर अभी मैं फाइव वोल्ट इंसर्ट करके देखता हूँ कि ये हमारा चालू होता है कि नहीं। अगर चालू होंगे तो यहाँ पे जो इंडिकेटर आप देख रहे हो ना, ये आपको जलने के लिए देखने को मिल जाएगा। तो इसके लिए हमारा ये जो पावर सप्लाई है, लैब बेंच पावर सप्लाई, तो इसके अंदर मैं फाइव वोल्ट सेट कर लूंगा सबसे पहले, क्योंकि ये हमारा controller फाइव वोल्ट पर चलते हैं। उसके बाद इसके अंदर इनपुट करने के लिए मैं इसके अंदर इंसर्ट करता हूँ पावर सप्लाई। तो इधर हो जाएगा इसका पॉजिटिव का कनेक्शन और इधर हो जाएगा इसका नेगेटिव का कनेक्शन। देखिए जैसे ही हमने कनेक्शन करा, तीनों को तीनों लाइट बिल्कुल जलने लग गया है। और अभी बीच में जो ब्लिंकिंग कर रहा है ना, हम इसके अंदर जब तक कार्ड एसडी कार्ड नहीं डालेंगे तो ये बंद नहीं होगा। और आप देख सकते हो कितने आराम से ये चालू हो गया है और बहुत ही बेहतरीन तरीके से ये काम भी करेगा, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे हमें थोड़ा सा ज्यादा खर्चा हो गया, क्योंकि ये जो मॉड्यूल लगाए हो ना, इस मॉड्यूल का कीमत बहुत ही ज्यादा है। इसके मुकाबले अगर हम इस टाइप का छोटा सा रेगुलेटर हमें मिल जाते तो इससे कई गुना ज्यादा कम खर्चा पड़ जाते हैं। इसके कीमत में हम लोग तीस से चालीस पीस ये छोटा सा रेगुलेटर मिलेगा। लेकिन कोई बात नहीं दोस्तों, इसको रिपेयर करना है, इसके लिए पचास साठ रुपये हमें देखना नहीं पड़ेगा, इसीलिए मैंने इस वाली मॉड्यूल को लगा दिया। अगर आपको ये वाली मॉड्यूल को लेना है, खरीदना है, तो आप हमारे online store Deep electronics lab shop dot in से खरीद सकते हो। उसके साथ ही साथ हमने ये इसके अंदर जितने भी components को इस्तेमाल में लिया हूँ, सारे के सारे आपको हमारे ऑनलाइन स्टोर पर मिल जाएंगे। चाहे ये हमारा डायोड हो गया, रेजिस्टेंस नहीं है, डायोड आपको मिल जाएगा, रेगुलेटर आपको मिल जाएगा, उसके साथ ही साथ ये वाला वोल्टेज रेगुलेटर बक कन्वर्टर जिसको बोला जाता है, ये भी आपको मिल जाएंगे। अगर आपको नहीं भी लेना है ना, तो एक बार जरूर हमारे वेबसाइट को विजिट करके देखिएगा कि हमारे वेबसाइट पर आपको क्या क्या सामान देखने को मिलेंगे ना, उसमें से आपको बहुत कुछ आइडिया मिलेगा, बहुत कुछ आपको जानने को मिलेंगे कि Repairing का काम करने के लिए आपके पास किस किस टाइप के कौन कौन सा पार्ट्स होना चाहिए, या हमारे पास पर्सनली जितने भी सामान को रिपेयर करता हूँ ना, सारे के सारे हमारे वेबसाइट के माध्यम से सेल करता हूँ कि जिन लोगों को Repairing का काम बहुत ही अच्छे से आते हैं लेकिन components और आईसी की वजह से उसका काम अटका हुआ रहता है, उन लोगों का काम अटका नहीं हुआ रहे, इसलिए मैं इस तरीके का काम को करता हूँ। जो भी Repairing के लिए जरूरत होता है वो मैं मार्केट से बल्क में लेकर आता हूँ, उसके बाद मैं अपने वेबसाइट के जरिए, वेबसाइट के माध्यम से सेल आउट करता हूँ। तो मुझे उम्मीद है कि दोस्तों आपको ये वाली वीडियो बहुत ही पसंद आए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इसी प्रकार के वीडियो अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। और अगर आपके मन में किसी भी चीज को लेकर अगर कोई भी सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा, आपके कमेंट का रिप्लाई बहुत ही जल्द किया जाएगा।